आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ 5 मिनट्स में बनी हुई एक स्वादिष्ट चॉकलेट डेजर्ट की रेसिपी, जिसे खाकर आपको एकदम मज़ा आ जाएगा। Hello everyone, welcome to the modern foodies. चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैं लिया हूँ 5 ब्रेड स्लाइस। इनका ब्राउन पोर्शन मैंने पहले से ही कट कर लिया है। अभी मैं एक बोल पर ले रही हूँ थोड़ा सा बोर्नवीटा। यहाँ पर मैंने 5 रुपये का एक पैक लिया है। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ 20 ml के करीब पानी। अभी इसे अच्छे से मिला लेना है। अभी मैंने लिया है 10 रुपये का 2 चॉकलेट बिस्किट के पैक। इनको अभी ग्राइंडर जार में लेना है। आप कोई भी चॉकलेट बिस्किट ले सकते हैं। अभी मैं इसमें डालूंगी वो बोर्नवीटा का मिक्सचर। अभी इसे एकदम स्मूथ करके ग्राइंड कर लेना है। ये बिस्किट ग्राइंड हो चुका है। अभी इसे एक बोल में कलेक्ट कर लीजिए। अभी मैंने यहाँ पर लिया है एक 20 रुपये का मिल्की बार का पैक और लिया है 3 10 रुपये का डेयरी मिल्क। मिल्की बार को 2 हिस्सों में बांट लेना है। अभी मिल्की बार और डेयरी मिल्क को अलग से मेल्ट कर लेना है। अभी एक ब्रेड का स्लाइस लेकर उसके ऊपर मेल्टेड चॉकलेट लगाना है। चॉकलेट लगाने के बाद उसको एक दूसरे ब्रेड से ढक देना है। इसी तरह और एक पेयर तैयार करना है। अभी उसमें से एक पेयर लेकर उसके ऊपर मेल्टेड मिल्की बार लगा देना है। इसके ऊपर अच्छे से लगाने के बाद जो लास्ट ब्रेड का स्लाइस पड़ा हुआ है उससे इसको ढक देना है। अभी इसके ऊपर भी मेल्टेड मिल्की बार को लगाना है। ये हो जाने के बाद वो जो हमने दूसरा पेयर बनाया था उसको इसके ऊपर बिठा देना है। अभी इसके बाद वो जो बोर्नवीटा और बिस्किट का हमने मिक्सचर बनाया था उसे इसके ऊपर पूरा लगा देना है। इस प्रोसेस को हमें थोड़ा जल्दी करना पड़ेगा क्योंकि मेल्टेड चॉकलेट बहुत ही जल्दी जम जाता है। अभी ये हो जाने के बाद हम इसके ऊपर मेल्टेड डेयरी मिल्क को डालेंगे और साइड से भी थोड़ा डालना है। अभी मिल्की बार का जो दूसरा हिस्सा हमने बचा के रखा था उसे मेल्ट करके इसके ऊपर डेकोरेट करना है।
ये क्रीम नहीं है इसलिए एक जगह स्टिफ नहीं होगा, पर ये खाने में एकदम ज़बरदस्त है। आप अपने घर पे ट्राई करना और मुझे बताना आपको कैसा लगा है। आशा करती हूँ ये 5 मिनट्स रेसिपी आपको अच्छा लगा है। आपको अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट करके मुझे उत्साह देना और इसी तरह इजी एंड tasty रेसिपीज़ पाने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और उसके साथ बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशंस को दबा देना, ताकि जब मैं कोई नया रेसिपी चैनल पे डालूँ उसका नोटिफिकेशंस आपके पास तुरंत पहुंच जाए। और सबके साथ शेयर करना मत भूलना। धन्यवाद।